नमस्कार, दोस्तों, study icon में आप सभी का स्वागद है, दोस्तों जैसा कि अभी हमने अभी कुछ देर पहले आपका किया, measurement का जो हम सारा topic तो हम सारा ठीक कर चुके, अब हम करने वाले हैं इसका practice set, ठीक है, तो practice set में जो आपको में लेकर आएं, plus 40 जो है, बहुत ही best question है, जिस external micrometer the force and the spindle of the anvil is made up of the following ठीक है तो आपको देखिए इसको में थोड़े जूम कर देता हूं आपको अच्छा से दिखने लगए कर देखिए in an external micrometer external micrometer में the face and spindle of the anvil is made up made of the following ठीक है किस से बना होता है पहला option आपका cast iron से बना होता है दूसरा option क्या है chromium से steel से बना होता है या फिर tungsten carbide से या फिर aluminium alloy से इसका सही answer क्या होगा देखिए दोस्तों आप एक बर थोड़ा से देखें क्योंकि इसमें जो है आपका जो question है इसको आ chromium steel ठीक है दोस्तों तो याद रखना है आपको देखिए अब next question में चलता है हमारा second question the concept of micrometer work on micrometer का जो concept है वो किस पर काम करता है तो देखिए मैंने आपको अभी इस से जस्ट सेकेंड लेक्टर में भी बताए यह चीज़ है ना तो ratio of gear पर करता है क्या rake and pinion पर करता है different between two scale on the ball या फिर on the bolt and nut तो इसका answer हो जाएगा आपका on the bolt and nut ठीक है बोल्ट और nut पर के principle पर काम करता है ठीक है इसका answer आपका हो गया डी चलिए हमारा next question देखने देखिए next question हमारा third question में है metric micrometer are available in the following तो जो metric micrometer है वो इस range पर available होता है तो देखिए option में A में दिया 25 mm B में दिया 50 mm C में 75 mm और D में आपका 5 mm तो इसका answer जो होगा वो होगा आपका 25 mm ठीक है याद रखना आपको 25 mm जो है इसका answer आपके थर्ड कर ठीक है उसकर आगे बढ़ते है question no.4 में देखते है question no.4 में क्या दिया हुए there is an error in the outside micrometer and accurate reading can be taken by ठीक है accurate reading के साबसे लिए जाती है त e c d में से देखना option क्या है तो इसमें देखी इसका answer editing negative error to the actual reading actual reading में आप जो है negative error को add करते है ठीक है फोर्थ 01 mm होता है क्या फिर भी option है आपका 0.1 mm या फिर 0.2 mm या फिर 0.05 mm ठीक है तो इसका जो option answer होगा वह आप देखी फिफ्ट का answer जो आपका होगा C 0.02 mm ठीक है यह इसका answer 0.02 mm इसका least count है कि इसका वर्नियर कैलीपर का ठीक है वर्नियर कैलीपर का 0.02 माइक्रो मेंटर का 0.01 ठीक है यह मैं आपको बताया था एमे में ठीक है यह आपका 0.02 वर्नियर का याद रखना है ठीक है जाओ लीस्ट काउंट ऑफ बशन प्रोल इस बर्नियर बेवल प्रोटेक्टर का लीज़ट काउंट क्या होता है देखना है आपको ते इसका आंसर आपका देखिए A option है क्या B option और C option में फाइब मिनिट दिया हुए तो इसका आंसर आपका C option 5 minute ठीक है तो question number 6 का answer is C 5 minute ठीक है कौन सा बेवेल प्रोटेक्टर है वर्नियर बेवेल प्रोटेक्टर तो चलिए हमारे next question देखते है हमारे next question question number 7 what is the zero reading of 55 to 70 minute outside micrometer ठीक है 55 to 70 minute outside micrometer की जो है zero reading क्या होती है तो इसका answer है जो आपका वो है D answer 50.00 mm ठीक है चलिए हमारे question number 8 देखते हैं the meaning of the zero error in a micrometer to zero error micrometer में जो होता है उसका मतलब क्या होता है तो उसका जो मतलब होता है वो होता है आपका देखिए इसमें इसका जो answer होगा आपका D option ठीक है D option when the measuring face of the contact and zero on the thimble ठीक है and zero on the datum line do not meet each other ठीक है इसका answer है आपका D option question number 8 का answer जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका D option चलिए question number 9 देखते है question number 9 में क्या बोला है the ratchet stop in micrometer help in ठीक है तो रेचिट जो होता है micrometer के पीछे का पार्ट है मैंने आपको बताया था है यह सतरह से micrometer है यहां पे आपका थेंबल है यहां पे आपकी इस्टे के यहां नीचे रेचेट है न सबसे लास्ट में तो यह क्या करता है किस चीज के लिए help करता है यह help करता है आपका controlling the pressure ठीक है pressure को control करने के लिए करता है controlling the pressure इसका answer हो जाएगा आपका a controlling the pressure देखते हैं there is a negative error of 0.03 mm in a in a micrometer if the micrometer given measurement of 40.53 mm then what will be the correct reading तो यह आपको जो है numerical type से question है उसको solve करने पर यह answer निकलेगा तो यह अगर आप इस तरह की question वैसे उसके आपके आरबी में अभी numerical के ज्यादा इतने ज्यादा chances नहीं है लेकिन यह question मैंने डाला है तो इसको हम solve करके निकालेंगे ति यह निकलेगा 40.56 mm ठीक है 10 cancer तो चलिए next हमारा 11 question number lock nut is used in a micrometer for तो lock nut जो होता micrometer में वो किस लिए use होता है तो इस 11 का देखिए option दिये हुए आपको चार तो इसका जो answer हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी लॉकिंग डा रीडिंग ऑन दा जॉब आफ्टर फिक्सिंग जब हम जॉब में ले जाकर उसके जो इस तरह के शेप है यहां पर हमने जॉब जो फिक्स कर दिया यहां पर एंविल होता है यहां पर हमारे इस तरह से आपने देखा माइक्रोमीटर ठीक है तो इसका अंसर जो हो जाएगा वो जाएगा 11 का अंसर भी ठीक है चलिह हमारा next question देखते हैं क्या बोलता है next question question number 12 question number 12 में there is a positive error of 0.02 mm in a micrometer if the micrometer give a measurement of 2.41 mm then what will be the correct reading तो इसकी इसका अंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका a 25.39 ठीक है थोड़ा सा numerical type question आ गए हैं इसमें क्यूंकि देखिए मैंने थोड़ा सा theory में आपको numerical solve नहीं करा है इसलिए दोस्तों वहाँ पे बहुत छोटा ही सिंपल सा एक formal हलका सा होता हो जिसको आप देख लीजेगा notes में दिया हुआ और वहां से आप इसको solve कर सकते हैं अगर फिर भी आपको कोई problem है तो आप कमेंट कर दें तो मैं इसको भी आपको numerical भी बता दूंगा इसका ठीक है चलिक नमर 13 जो है 13 में what is the value of micrometer setting in the following figure तो यह देखिए इस तरह से question भी आ सकता है भाई क्योंकि आपको जो है भाई जो आपका जो एक्जाम है उसमें आपको practical knowledge बहुत अच्छी होनी ची इसी वैसे तो हो रहा है आपका यह टेक्निकल पार्ट है ना तो इस वैसे मैं आपको बता दूं कि भाई यहां पर जो इसका answer होगा वह आपको यहां पर reading देखकर बताना ठीक है तो दो एक्जेक्ट टू के ऊपर तो है निए अपकी लाइन देखि में जूम करके बता रहा हूं देखिए यह वन एंटू तो दो एम्म है तो यहां पर दो दूसरे की ऊपर नहीं थोड़ा सदिकी बीच में गैप है यह हलका सा यह वाला गैप है ना तो यह गैप अब यह कित हिसाब से हमने यहां पर डिसाइड किया है कि इसका अंसर क्या होगा तो रीडिंग आपको देखना आना चाहिए तो इसका अंसर है 2.31 तो देखिए यहां पर 30 है 30 के बाद 31 देख रहा है आपको तो यह 2 हो गया और यह थोड़ा सा गैप था उसके लिए हमने यह वाला सैटिंग इन फॉलिंग फिगर आप देखिए इस फिगर में जो माइक्रोमीटर में सैटिंग है इसका अंसर क्या होगा तो 14 का जो अंसर हो जाएगा वह आपका यह हो जाएगा 12.69 mm ठीक है 12.69 mm ठीक है तो यहां पर देखिए 10 है 10 के बाद देखिए 11 और 12 12 और थोड़ा सा यहां पर देखिए गैप है तो यह वाला जो पाट है यह जीरो पंट नाइन है न ठीक है तो यह से सबसे आप यहां पर इसको देख लेंगा ठीक है तो यह कुश्चन में फिफ्टीन देखिए इन विच आप देफॉलिंग माइक्रोमीटर डग्रेजुएशन ओफ थिंबल ठीक है और स्लीब्स आर मेट इन डापोजे डिरेक्शन विद रेस्पेक्ट तो एन आउटसाइड माइक्रोमीटर ठीक है तो यह कुश्चन आपको क्या इसमें बता रहा है भाई तो यह होगा इसका अंसर होगा आपका बी ऑप्शन डेप्थ माइक्रोमीटर ठीक है डेप करना दो सिक्स्टीन का जो हमारा एंसर हो जाएगा वो हैं थिमबल को जाएं इस ठोड़ा से要पे थोड़ा से गुप्डर सा खुरुदाब बीरीक या मेंदान होता है था कि हम इसको रोटेट करें गिजब रोचे तो यह हमारे हाथों से उसक था क्लान दो इसको भिख्छ विएज़ी इन आवर्नियर केरीपर इस वर्नियर केरीपर वन एमस्द वन इसका कितना डिफरेंस होता है तो कोश्चन नमर्स 17 का आप देखी यह होता है और इसका मैं अंसर बता देता हूं आप इसको खुश से करके देखें कोश्चन नमर्स 18 का जो अंसर होगा वो 7.31 मैं अभी प्रिवियस अभी कोश्चन में जस्ट बताया है उसी इसाब से आपको यहां पर करना है ठीक है चलिए हम कोश्चन नमर्स 18 देखते हैं ऑन द आउट स्ट्रिक माइक्रोमीटर शेल भी फॉलिंग माइक्रोमीटर में कौन से रीडिंग यहां पर दी गई है तो दोस्तों देखो यह से कुश्चन आ सकते हैं ठीक है इस वाज़े से मैंने इससे कुश्चन आपको दिया हूं तो यह रीडिंग आपर 21.14 mm हो जाएगी जैसी आप इसको यहां पर थोड़ा डाइग्राम में सही नहीं दिख रहा तो यहां पर देखी यह 20 लिखा हुगा है 20 के बाद यहां पर देखी यह वन के बाद थोड़ा सा गया पर मतलब कुछ और एक्स्टा है तो ट्वेंटी वन पॉइंट इसका अंसर था आपका 21.14 ठीक है तो च 21 देखते हैं तो कुछ नमर 21 में क्या बताया गया कि identify the micrometer show in the figure ठीक है अब यह micrometer आपको बताना जो इसमें दिख रहा है कुछ इसमें आपको डाइग्रम में तो थोड़ा सा अपना logic लगाई अगर आपने इसको कहीं देखा है तो आप देखी बहुत आसानी से जवाब द वाइल टेकिंग रीडिंग ऑफ न डाइल इंडिकेटर कुछ नमर 22 हम पढ़ रहे हैं इफ इस अलॉग फॉम दैने एंगल रैदर दन दे लुकिंग इंडिकेटर विल शो एदर लोवर और हायर रीडिंग विच आप दे फॉलिंग शैल भी एरर ठीक है तो किस टाइप के अब्जर वरी एर ठीक है चली हम को चनमर 23 देखते है अइडेंटिफाइए एक्स पार्ट आफ दे माइक्रमीटर फॉम दा गिवन फिगर अब देखिए एक्स पार्ट मतलब सबसे लास्ट में है तो मैंने इसका अंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन रैचिट स्टॉप ठीक है रैचिट स्टॉप इसको बोलते हैं एंड वाले को ठीक है तो 23 का जो अंसर हो जाएगा वह आपका हो जाएगा भी ऑप्शन रैचिट स्टॉप ठीक है इसलिए आपको सारे पार्ट माइक्रोमीटर वर्नियर के रिपर के आपको पता होने चाहिए ठीक है तो चली हम कोशन में 24 पर चलते हैं कोशन में 24 में क्या बता है विच पार्ट ऑफ फॉलिंग गिवन वर्नियर के पिए कैलीपर एस शोन इन दा फिगर इस यूज फॉर मेजरिंग इंटर्नल रेडियस इंटर्नल रेडियस मेजर करने के लिए कौन सा पार्ट यूज होता है तो देखि इस चीज को तो यह हमने उल्टा रखा हमारा यह जॉब जॉब के हम आउटर डामीटर को अगर नापेंगे तो इन दोनों पार्ट को इसमें ऐसे से टच हो जाएंगे दोनों फिर लेकिन इनर्ज होगा वह यूं मूव करेगा यह वाला मूव पार्ट पी अंदर जाके फिक पार्ट ठीक है तो 24 का जो अंसर है आपका यह पार्ट है चली कोशन में 25 देखते हैं जा अब्जर्वेशन एरर इस आल्सों नोन एज वन अफ फॉल्वेशन एरर को और किस नाम से जाना जाता है बहुत इंपर्टन कोशन है यह आपको काफी अच्छा कोशन है ठीक है तो क ठीक है ड्यूट्यूर्फ सर फेस तो सके आगे आपको बताना क्या होगा दिए रफ सर्फेश के एकरके न Nag 역시 चुख नमेंटरीकल एरर uh question number 26 का जो अंसर वो होगा भी question 27 की तरफ चलते हैं तो question number 27 क्या बोलता है when an actual measurement take on the job does not match with the theoretical measurement mentioned in the drawing this type of error is known as इस तरह के error को क्या बोला या था when the actual measurement taken on the job does not match with the theoretical measurement of the जो हम measurement कर रहे हमारे instrument से वो हमारे theoretical measurement से match नहीं कर रहा है इस तरह की measurement को क्या बोला जाता है ठीक है तो इस तरह के measurement समझ लो हमारे कुछ पांच mm की है कुछ चीज हमारे पास ठीक है वो हमारे actual हम ले रहे measurement और हमारे उस actual measurement से match नहीं कर रहा है तो इस तरह के measurement को बोलते हैं long geometrical error ठीक है तो question number 27 का जो अंसर हो जाएगा वह आपका चाहिए जाए लॉंग geometrical error ठीक है कैलिपर इस made up of which one of the falling metal ठीक है वरनियर कैलीपर जो होता है कैलीपर होता है तो किस तरह के metal से अपका बना होता है 28 का अंसर जो होगा वह आपका बी कार्बन स्टील से बना होता है अब क्यों बाइं कार्बन स्टील बहुत मजबूत होती है और इस वाज़े से उसको बना जाता है क्योंकि हम उससे measurement का काम करने हो बार बार मेजर कर रहा है तो जो उसके सर्फेस जो मैटल है जो गिसे नहीं खराब ना हो और उसकी अकुरेसी बनी रहे इस वाज़े से कार्बन स्टील यूस करेंगे बहुत अच्छी स्ट्रॉंग होती और इसमें कुछ क्या यह फे टेंग्ट प्रॉसस्स वगर कर देते हैं लिए लिए पर चलते हैं सब्सक्राइब रही है यह फिर हमें भॉक्त यहां के वह इसमीर क्यूंग पर चलते हैं तो सब्सक्राइब है वह यह पार्ट को क्या बोलते हैं तो देखिए option में आपको दिये हुए चार उप्शन तो 29 को जो अंसर हो जागा बेंड लैग ठीक है इसको बेंड लैग बोलते हैं ठीक है अप्शन 29 का जो आंसर है वह है आपका बेंड लैग ठीक है चलिए हम question number 30 पर चलते हैं तो देखि से साप से determined किया जाता है तो इसका जो 30 आंसर हो जाएगा वह 30 आंसर आपको क्या होगा दिखिए तीन option दियो है आपका इसका अंसर हो जाएगा सी inside and of the stroke till the final end of the blade ठीक है इसका अंसर हो जाएगा तो 30 का आपका c option चलिए नेक्स चलते हमारा 31 which one of the falling equipment is तो किसी सर्फेस की फ्लैटनेस को मेजर करने के लिए थोड़ा सा देखिए दोस्तों आसपास से थोड़ा साउंड आ रहा होगा तो यहां पर उसके लिए में माफी चाहूंगा दोस्तों अब लेकिन कुछ नेचरल ही चीजे हैं वह साउंड को तो हम रोक नहीं सकते कहीं दू 21 विच वन उफ फॉलिंग इंट्व करने के लिए कौन समय उस करते हैं यह करते है落ए कर अदेश करते लोगत करते हैं तो मेंने आपको यह बताया हो है ठीक है् नमर 32 पर चले जाएगा आपका इंजीनियर इसको बोलेंगे इंजीनियर ट्राइस्क्वेर विद इस्ट्रोक ठीक है तो यह जो आपका है यह बी ऑप्शन इसका अंसर तो कोश्चन नमर 33 पर चलते हैं चली कोश्चन नमर 33 देखते हमें विच एंगल कैन भी चैक्ड यूजिंग अट्राइस्क्वेर के यूज करने के लिए कौन सा एंगल हम चेक करते हैं बहुत ही सिंपल अभी तक कोश्चन है यह इसका जवाब जो होगा वोगा 90 डिग्री ट्राइस्क्वे सर्फेसक यह सिंपल आएंगा फ़ी तो अब अच्च्व स्कौर रहा है क्या आउटसाइड कैली पर वार जैनी केलीपर ragouse減 लऺे Leah раб However बीक शूब्स स्क्राइब अपका योर बी दोन हो ठीक है तो इनसाइड कैलीपर और में पहले देख थो यह कुछ इस त्रे वह है वन पर सीदवह सीदवась होता है ठीक है आपने आसे लगा होता है इसको स्प्रिंग बोलते यह अलग है पड़ मैं आपको बता रहा हूं देखो ऐसे यह बनानी पारहों एक मिनम बता रहों कुछ इस तरह ऐसे यहां पर सिस्टम में यह लगी होती है इसको हम बोलते है स्प्रिंग टाइप का ठीक है तो अपरवाला हिस्से में यह ऐसा लगा होता है इसको बोलते हैं हम इस प्रिंग थीक है तो कौशन No.35 इंसाइड दे नेम ऑफ कैलीपर शोन इन दा फिगर यह कैलीपर जो फिगर में दिख रहा है इसका आपको नाम बताना कोशन नमर 35 35 को जो अंसर होगा वो क्या होगा आपका 35 को जो अंसर होगा और लेक कैलीपर इसको बोलते हैं ठीक है सी ऑप्शन इसका साही है ठीक है कोशन मर 36 आगे इंटिफाइड जैनी कैलीपर फोल्लीव इं में से आपको जैनी कैलीपर बताना है तो बहुत सिंपल हो ज़ाता है आपको दिख रहा है 36 में जैनी कैलीपर यह वाला एप्शन आपका सही है अपिर तो आप्षे को खिल है तो यह आपके पहस प्रिंग जो उठीक है यह थोन यह तो लोगते है यह आउटसयट जिस खिलेगां यहां पर स्विंद से न एक किन में कर लेखे सुद्धान करें तो था il पता कजिन नमर 37 कहा भी ठोड़ता एंग्र ंद्रिफों हैं इसके तीन नाम और 37 जो travelling जो इसके तीन नाम है व कैसे लिए जाता है ठीक है कालीपर के जो साइज है वो लिया जाता है आपका option number B from point till the center of the rivet ठीक है यह इस कांसर है 38 का B from the point till the center of the rivet यह आपका 38 का हो गया आपका भी ठीक है तो question number 39 the fitness of the steel rule is ठीक है the fineness sorry fineness the fineness of the steel rule is the fineness मतलब की एक तरह हम यहां पर बात करना है इसकी clearance की एक तरह है ठीक है तो fineness कितना होता है street rule का मैंने आपको बताया था भाई कितना होता है देखिए चारो option है आपको सामने देख रहा है 39 का 39 का 0.05 sorry 0.05 0.5 mm ठीक है 0.5 mm जब हम स्केल रखते हैं तो स्केल में देखिए यहां पर कोने में सबसे कम हम नाप सकते है 0.5 mm ठीक है 0.5 0.5 कि सबसे फिर ऐसे centimeter में convert होता है तरह से चल सकता है मतला एक तरह से क्या हो जाए इसको लीस्ट काउंट बोल सकते हैं ठीक है एक तरह से केली पर है अभी जस्ट अमुग पर डिसकस कर रहे हैं तो दोस्तों यह थे हमारे 40 कोशन और 40 कोशन में आयो काफी कुछ आपको आते होंगे और आप इनको बिलकुल आसानी से समझ पा रहे होंगे कि कि किस टाइप के कोश्ट बनते हैं इसमें मेजर में ठीक है और इसके सा अब उसको देखें एक बार ठीको उसको समझे थोड़ा उससे भी काफी चीजें यहां से आप कवर कर सकते ऐसे पार जोगे से ठीक है कि जो बचा हुए हूंगे तो यह थे हमारी आज को और देखिए दोस्तों अब थोड़ा में स्पीड बढ़ाएंगे और यहां पर मैंने ज्यादा explain नहीं किए हरे question को क्योंकि हमें यहां पर चालिज कोश्चन और कम समय में cover करने थे ठीक है तो explain करूंगा तो normal सी बात है थोड़ा ज्यादा time लगेगा और अच्छी बात है लेकिन explain करना वो उसमें आपको बहुत सारी तो दोस्तों वीडियो खतम करने से पहले से मैं आप से बताओंगा जो भी नोट्स वगयरा है इसको आप यह आप टेलीग्राम ग्रूप में से ले सकते हैं टेलीग्राम में आप study icon नाम से आप सर्च करें ठीक है study icon नाम से आप सर्च करें वहां से ज्वाइन हो जाए और ठीक किसी वीडियो में आप मुझे सेंड़ करतें है तो मैं बोन ह मेरो देख लो मैं थीक है कमेंट में आपको क्या करते है अपना नमिए सब्सक्राइब जरूर करने दोस्तों इससे हमारा कॉइंट बढ़ रहा है दोस्तों और बढ़ता है और साथ में एक बैल आइकन होगा इसको दबा देंगे जैसे नई वीडियो में अपलोड करूंगा वह आप तक पहुंच जाएगी और अपने दोस्तों के शेयर भी करें इस तरह से क्या अच्छा आपके एक्जाम के लिए तो आप कम से कम अपने दोस्तों की तो हेल्प करी रहें इसको शेयर करके ठीक है दोस्तों हम इसको यही समप करते है जहन दोस्तों